नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम deepak nitrite के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तेज़ी के अच्छे संकेत नजर आते हैं तो हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए, एज ए रिटेलर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड पे नजर डाल देते हैं। आप देख पाएंगे रेवेन्यू प्रॉफिट कंटिन्यूअसली बढ़ता हुआ नजर आता है और 2022 में ऑल टाइम हाई रेवेन्यू और प्रॉफिट रिपोर्ट किया है, जो कि क्लियरली बहुत अच्छी बात है। फाइनेंशियल ट्रेंड तो हेल्दी है। रिटर्न रेशियोज के बारे में बात करें, R O E 32%, R O C 40%, R O A 24%, तो रिटर्न रेशियोज भी बहुत अच्छे हैं। लेवरेज रेशियो के बारे में बात करें, डेट टू इक्विटी 0.09 है, नेग्लिजिबल कर्जा आपको नजर आता है, पहले भी बहुत ज़्यादा नहीं था लेकिन और भी ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो 48 है, तो लेवरेज रेशियो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग 45.72% है, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड 5%, अदर DII 5%, FII 9%, retail and other category में 34.5% की हिस्सेदारी नजर आती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए एकदम फैंटास्टिक मैं नहीं कहूंगा। एक तो प्रमोटर के पास 50% से कम इक्विटी है और इंस्टीट्यूशन से ज़्यादा आपको रिटेलर्स नजर आते हैं। इंस्टीट्यूशंस आप देख पाएंगे 10% के अंदर ही है, जबकि रिटेलर्स का स्टेक आपको कहीं ज़्यादा नजर आता है, तो ये क्लियरली एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है शेयर होल्डिंग पैटर्न में। लेकिन रिसेंट ट्रेंड के बारे में बात करें तो म्यूचुअल फंड तो अपना स्टेक यहाँ पर कंटिन्यूसली रिड्यूस कर रहे हैं, अदर DII अपना स्टेक कंटिन्यूसली बढ़ा रहे हैं, FII कंटिन्यूसली रिड्यूस कर रहे थे, लेकिन 2-3 क्वार्टर से आपको ये स्टेबल होता हुआ नजर आया और थोड़ा बहुत इंक्रीज, माइनर इंक्रीज आपको यहाँ पर नजर आता है। रिटेलर्स के बारे में बात करें, रिटेलर्स अपना स्टेक कंटिन्यूसली बढ़ा रहे थे, लेकिन अभी यहाँ पर पिछले 1-2 क्वार्टर से आपको थोड़ा बहुत रिड्यूस होता हुआ नजर आता है। तो ये जो चेंज आपको रिटेलर में और FII में होता हुआ नजर आता है, ये जो रिसेंट ट्रेंड है, ये हमें पॉजिटिव नजर आता है। वैल्यूएशन के बारे में बात करें, 27 का पीई रेशियो सेक्टर का जबकि 13 है, प्राइस टू बुक रेशियो 8.6 जबकि सेक्टर का 2.5 के आसपास चल रहा है। तो सेक्टर से कंपेयर करने पर हमें क्लियरली ये स्टॉक महंगा नजर आता है, लेकिन एक 20, 25, 30 के पी रेशियो पर अगर ये स्टॉक ट्रेड करता है तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। केमिकल सेक्टर में ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी नजर आती है और ऐसा नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ फ्यूचर पर ही नजर आ रही है, भाई फ्यूचर में अच्छा होगा इसलिए स्टॉक ऑलरेडी बढ़ चुका है, ऐसा नहीं है। आपको यहाँ पर फाइनेंशियल्स भी सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं। रेवेन्यू में, प्रॉफिट में पिछले 4-5 सालों में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। तो एक हाई ग्रोथ कंपनी के लिए, इतनी अच्छे ग्रोथ दिखाने वाली कंपनी के लिए 27 का पीई रेशियो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली ओवर वैल्यूड है, ऐसा मुझे नहीं लगता है। स्टॉक के चार्ट पर आप देख पाएंगे किस प्रकार से स्टॉक हमें 3000 से नीचे आता हुआ नजर आया। एक रेंज में आपको ये डाउनवर्ड ट्रेंड में बदलता हुआ नजर आया और बाद में आप देख पाएंगे किस प्रकार से यहाँ पर एक अच्छा खासा बॉटम बनाने के बाद फिलहाल ये स्टॉक स्ट्रांग होने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डेली RSI 59 का लेवल है, मोमेंटम वापस हमें अच्छा होता हुआ नजर आता है। डेली चार्ट पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में बात करें 2300 का रेजिस्टेंस है और 2000 का सपोर्ट नजर आता है। वीकली चार्ट पर देखेंगे तो हमारा रेजिस्टेंस भी सेम रहेगा और सपोर्ट भी सेम रहेगा। अगर हम मंथली चार्ट पर देखने जाते हैं तो हमारा जो रेजिस्टेंस है वो सेम ही नजर आता है, 2300 से करके 2350 का जोन एज ए रेजिस्टेंस पहले भी देखने को मिला था। सपोर्ट के बारे में बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 2000 के आसपास ही हमें एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट नजर आता है, 1950 से करके 2000 का जोन। तो यहाँ पर आप रेंज अगर देखने जाएंगे डेली और वीकली और मंथली चार्ट पे आपको रेंज ऑलमोस्ट सेम ही नजर आती है, माइनर सा डिफरेंस आपको यहाँ पर नजर आता है। तो फिलहाल हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए, यहाँ पर आप देख पाएंगे किस प्रकार से एक रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा था, एक चैनल में, रेंज नहीं एक्चुअली चैनल में स्टॉक ट्रेड कर रहा था और इस चैनल का आपको ब्रेकआउट भी देखने को मिला। यहाँ पर ये गिरावट देखने को मिली, फिर ब्रेकआउट हुआ, लेकिन ये ब्रेकआउट वापस आपको गिरावट होती हुई नजर आई, लेकिन ज़्यादा फेल नहीं हुआ ब्रेकआउट। इस लेवल के नीचे अब तक ये स्टॉक नहीं आया था, ये जो स्विंग लो बनाया था ये लेवल अभी तक नहीं टूटा था, उसके पहले स्टॉक हमें रिवर्स होता हुआ नजर आता है। तो ये एक अच्छी बात हो जाती है। तो फिलहाल अगर ये 2300 का लेवल तोड़ देता है, ये 2300 से करके 2350 का जो जोन है अगर ये टूटता हुआ नजर आता है तो स्टॉक में हमें एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। तो स्विंग ट्रेड अगर हम करना चाहते हैं, करंट मार्केट प्राइस में मैं इतना प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि बीच में ट्रेड कर रहा है, ना ही रेजिस्टेंस के ऊपर है ना ही सपोर्ट के आसपास है। तो फिलहाल यहाँ पर प्रेफर ये करना चाहिए 2300 के ऊपर जाता है तो हम छोटे स्टॉप लॉस के साथ काम करने के बारे में सोच सकते हैं। छोटा मतलब सौ रुपये का स्टॉप लॉस अप्रॉक्सीमेटली बाईस सौ का तो स्टॉप लॉस यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट लेना ही पड़ेगा। डिपेंड करता है कि यहाँ पर किस प्रकार से ट्रेड करता है, उसके बाद ब्रेकआउट होता है। तो यहाँ पर हमारा टारगेट क्या रहेगा, हमारा टारगेट रहेगा ये वाला लेवल जहाँ से आपको पहले भी गिरावट देखने को मिली थी। ये लेवल अप्रॉक्सीमेटली 2640, 2650 का लेवल है, तो ये हमारा स्विंग ट्रेड के लिए टारगेट हो सकता है। अब बात करते हैं यहाँ पर पोजिशनल ट्रेड के बारे में। तो पोजिशनल ट्रेड में भी एंट्री तो सेम ही है, इस जोन के ऊपर अगर स्टॉक चला जाता है तो हम यहाँ पर पोजिशनल ट्रेड के लिए एंटर हो सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, तो स्टॉप लॉस की यहाँ पर 2120 के आसपास अगर आप स्टॉप लॉस लेते हैं तो ये मोर देन इनफ है। अब देखिए अभी तक स्टॉक इसके ऊपर निकला नहीं है, इसलिए अभी से एकदम परफेक्ट स्टॉप लॉस हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन एक अराउंड जोन में आपको बता रहा हूं यहाँ पर किस प्रकार से ट्रेड करता है। अगर वन वे में ये निकल जाता है तो हम इतना प्रेफर नहीं करेंगे ट्रेड करना। यहाँ पर थोड़ा दो चार दिन पॉज लेके अगर ये जाता है तो ये एक अच्छी सिचुएशन रहेगी। स्विंग ट्रेड के लिए हम यहीं पर स्टॉप लॉस ले सकते हैं और पोजिशनल ट्रेड के लिए अप्रॉक्सीमेटली थोड़ा नीचे twenty one twenty, twenty one ten इस प्रकार से हम स्टॉप लॉस लेकर पोजिशनल ट्रेड के लिए एंटर हो सकते हैं। हमारा टारगेट होगा तीन हज़ार का लेवल, इस प्रकार से हम एंटर हो सकते हैं। और फुल क्वांटिटी में एंटर होने की मेरे हिसाब से इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये भी एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस हमें नजर आता है, लेकिन 50% क्वांटिटी में हम एंटर हो सकते हैं। और जैसे ये स्टॉक हमें 2650 के ऊपर भी सस्टेन होता हुआ नजर आए तो हम यहाँ पर अपनी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब बात करते हैं लॉन्ग टर्म के बारे में। करंट मार्केट प्राइस पे भी अगर आप चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन टेक्निकल्स का अगर हम नॉलेज रखते हैं तो हमें क्लियरली पता चलता है फिलहाल स्टॉक बीच में ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर एक अच्छी कंडीशन क्या रहेगी, आप यहाँ पर ऊपर प्रेफर करेंगे 2300 के ब्रेकआउट के बाद अगर आप प्रेफर करेंगे तो ये अच्छा रहेगा। अगर बाय चांस ये ब्रेकआउट नहीं होता है तो as a long term investor आपको दूसरा फायदा मिलेगा, स्टॉक अगर वीक हो जाता है तो सस्ते में आपको मिल सकता है। इसलिए मेरा मानना है जब भी कोई स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है तो अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं तो भी रेंज टूटने का वेट कीजिए। कई बार क्या होता है, भले ही आपको लगेगा भाई मुझे अभी 2170 पे मिल रहा है, बाद में मुझे 2300 में खरीदना पड़ेगा, लेकिन कई बार ऐसा होता है मार्केट सेंटिमेंट चेंज हो जाता है, ब्रेकआउट होता ही नहीं है, गिरावट हो जाती है, तो आपको और भी ज़्यादा सस्ते में भी मिल सकता है। तो इस प्रकार से भी आप चाहें तो लॉन्ग टर्म के लिए प्लान करने के बारे में सोच सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.